स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन वाला दोस्त में। सो आज हम बात करेंगे SALBUTAMOL के बारे में। SALBUTAMOL कंपोजिशन जो कि एंटी अस्थमेटिक ड्रग है। सो इसके बारे में अब देखते हैं कि SALBUTAMOL कितने कितने एमजी में आती है। तो पहली बात है कि two M G, four M G, eight M G तीनों में आती है। जैसा भी जिसको प्रयोग करना चाहे कर सकता है। और सलाह है कि डॉक्टर से ज़रूर लें, संपर्क करें, ठीक है। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन यूज ना करें तो बेहतर है। सो इसमें जो है इसका ब्रांड नेम है जो आता है आस्थालिन टू, आस्थालिन फोर। आस्थालिन जानते हैं कि बहुत ही फेमस ब्रांड है, हर एक व्यक्ति हर एक मेडिकल स्टोर पे मिल जाता है आस्थालिन, आस्थालिन के नाम से मेडिसिन। सो इसका जो है ना कब नहीं यूज़ किया जाना चाहिए, जैसे कि देखिए इसका साइड इफ़ेक्ट है, इसका साइड इफ़ेक्ट है कंपन, बॉडी में कंपन होना, बाई चांस जो इसको खा लिया जाए तो उससे कंपन होने लगता है, सिर दर्द करने लगता है, अनिद्रा, नींद नहीं आती है, थरथराहट होती है, शरीर में जो है कंपन होता है, ठीक है। और चक्कर आना, घबराहट, पेशी में खिंचाव, तेज़ धड़कन, ये सारी चीज़ें जो है इसमें प्रॉब्लम होती हैं, साइड इफ़ेक्ट कुछ लोगों को, ज़रूरी नहीं कि सभी को, कुछ लोगों को हो जाती है, ठीक है। अब इसमें ये वाला है ड्रग आपका किस किस रोग को नहीं दिया जाना चाहिए। तो यदि किसी व्यक्ति को हार्ट डिजीज़ है, डायबिटीज़ है, लंग्स इन्फेक्शन है, तो उनको जो है नहीं दिया जाना चाहिए। चाहे वो जो है आपका पेप्टिक अल्सर हो, उनको नहीं दिया जाना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हुई, heart disease, diabetes, lung infection, इनको रिकमेंड नहीं किया जाना चाहिए। अब two M G, four M G, eight M G में इसका ब्रांड आता है। और, और हम देखते हैं इसको यूज कहाँ किया जाता है, कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है इसको। इसको आज यूज़ किया जाता है आपका जो है सी ओ पी डी में, अस्थमा में यूज़ किया जाता है। सी ओ पी डी अर्थात क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, अर्थात सी ओ पी डी ऐसा केस है, इस ऐसी भी ये बीमारी हो जाती है जब लंबे समय से सांस फूल रही हो, किसी व्यक्ति की लंबे समय से सांस फूल रही हो और उसका इलाज ना करा रहा हो, तब जो हो सी ए, सी ओ पी डी में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको कहते हैं C O P D, chronic obstructive pulmonary disease. So इसमें यूज़ किया जाता है SALBUTAMOL two M G, four M G, eight M G जो भी है। और बी डी इसका डोज है आपका, एडल्ट डोज है टू एम जी या फोर एम जी, बी डी या टी डी एस चला सकते हैं फॉर टेन डेज या समथिंग जो है ये मैक्सिमम, मैक्सिमम वन मंथ चला सकते हैं बाय डॉक्टर के द्वारा, जैसा कि डॉक्टर लोग ऐसा करते हैं।
और इसमें अस्थमा में यूज़ किया जाता है। अस्थमा अस्थमा क्या है? अस्थमा ऐसी बीमारी होती है जिसकी जो नली होती है उसकी नली में सूजन हो जाती है। सूजन होने के कारण उसके नली में जो है ऑक्सीजन की सप्लाई सही से नहीं हो पाती है, जिसके कारण उसको प्रॉब्लम सांस लेने में ज़्यादा हो जाती है। और कभी कभी देखने को मिलता है सांस लेने में प्रॉब्लम होती है और उनकी साएँ साएँ की आवाज़ ज़्यादा निकलती है। तो ये सारे सिम्टम है। और साइड इफ़ेक्ट इसका आपने जान ही लिया कि हार्ट बीट बढ़ जाती है कभी कभी थकान, बेचैनी, गले में दर्द या जो भी हो हेडेक हो जाता है, बीपी लो है, हो जाता है कभी कभी तो इसका साइड इफ़ेक्ट हो गया, डोज हो गया, सीओपीडी या अस्थमा में यूज़ किया जाता है। अस्थमा जैसे कि आपका सांस की तकलीफ़ हो, सीने की जकड़, सीने में जकड़न हो, सांस लेने में कठिनाई हो या खांसी हो तो उसमें भी यूज़ आप कर सकते हैं, ठीक है। बट बिना कोई भी दवा जो है बिना किसी डॉक्टर की सलाह से आप यूज़ ना करें। सो आज के लिए thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।